Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम exercise 10.5 का लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, चैप्टर को फिनिश करेंगे इस चैप्टर को। देखिए फ्रेंड्स, ये चैप्टर काफी इंपॉर्टेंट है, आप शुरू से इस चैप्टर को देखिए। देखिए लास्ट क्वेश्चन क्या कहता है, using integration find the area of the triangle formed by the negative x axis. क्या कहता है, आपने एरिया फाइंड आउट करना है किसका, ट्रायंगल का, जो फॉर्म होगी नेगेटिव एक्स एक्सिस से, टेंजेंट से और नॉर्मल टू द सर्कल से। सर्कल का क्या रहेगा, टेंजेंट एंड नॉर्मल से जो बाउंड होगी वो हमने फाइंड आउट करनी है। सर्कल की इक्वेशन क्या है, x square plus y square is equal to nine at इस पॉइंट पे है भाई। ये जो टेंजेंट और नॉर्मल, नॉर्मल जो इसने बोला है वो किस पॉइंट पे है, इस पॉइंट पे है, ठीक है। अब यहां पे बात करें तो देखो अपने को अगर फिगर की हम बात कर लें, ये सबसे पहले तो इस इक्वेशन को लिखते हैं हम, सर्कल की equation x square plus y square is equal to क्या है अपना नाइन है, और इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखें तो x square plus y square is equal to three का स्क्वायर लिख लिया जाए। अब क्लियरली दिख रहा है इसका सेंटर कितना है, जीरो जीरो, सेंटर है इसका जीरो जीरो, रेडियस कितनी है इसकी, थ्री है। क्लियर भाई। तो हम क्या करेंगे, एक सर्कल बना देंगे और देखें एक सर्कल बनाए हम जिसका सेंटर जीरो जीरो, ओरिजिन जो है ये है ना ओ मान लेते हैं इसको, और रेडियस थ्री, ठीक है। आपने एक सर्कल ड्रॉ कर देना है, कर दिया हमने एक सर्कल ड्रॉ। देखिए आप प्रकार से कर लेंगे ताकि पूरा आपका सर्कल दिखे, ठीक है। अब बाकी अगर आप हाथ से कर लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है भाई, बहुत ज्यादा डिफर नहीं दिखना चाहिए कि एक साइड बहुत ज्यादा हो जाए एक साइड बहुत कम, ठीक है। रफली स्केच करने हैं, पूरे चैप्टर में मैंने आपको बताया है। अब यहां बात करें, अच्छा क्वेश्चन है ये भी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अब यहां पे देखें तो इसने बोला है अपने को कि टेंजेंट और नॉर्मल की बात कर रहा है और नेगेटिव एक्स एक्सिस की बात कर रहा है। अब negative x axis, x axis इधर क्या है अपना पॉजिटिव है और इधर क्या है नेगेटिव है, है ना, और इधर वाई एक्सिस पॉजिटिव है और इधर नेगेटिव है। अब नेगेटिव एक्स एक्सिस तो इधर हो गया, और किस पॉइंट पे टेंजेंट और नॉर्मल की बात कर रहा है, माइनस वन और two root two, minus one और टू रूट टू। देखिए ये पॉइंट अगर हम बात कर ले सर्कल का तो ये थ्री कोमा जीरो है ना, क्योंकि रेडियस इसकी थ्री है, ठीक है, और एक्स एक्सिस पे वाई जीरो होता है, ये पॉइंट हो गया। अब यहां बात कर रहा है माइनस वन और टू रूट टू की, एक्स का माइनस वन यहां कहीं हो जाएगा, ठीक है, और माइनस वन और टू रूट टू, तो टू रूट टू यहां कहीं हो जाएगा वाई का, यानी ये पॉइंट क्या हो गया minus one two root two, minus one comma two root two, ये पॉइंट हो गया भाई। अब इसने बोला है कि इस पे टेंजेंट की बात कर रहा है, ठीक है। अब टेंजेंट क्या होता है, जो टच होके जाएगा एक पॉइंट को, ये जो पॉइंट है इस पे टच होती हुई लाइन जो जाएगी वो क्या रहेगी, टेंजेंट रहेगी इस सर्कल की, ठीक है। अब टेंजेंट की अगर हम बात कर लें तो इस पॉइंट को टच होती हुई लाइन जानी चाहिए, ठीक है, एक पॉइंट पे टच होनी चाहिए भाई, अलग अलग जगह से नहीं, ठीक है, केवल एक पॉइंट पे, इस इस पॉइंट पे टच होगी ये, ठीक है। आपको ये थोड़ा सा यहां कर लेते हैं। अब यहां पे बात करें तो ये क्या है, अपना टेंजेंट हो गया, ठीक है। और दूसरा नॉर्मल की अगर बात करें तो नॉर्मल कहाँ है इसका, देखिए टेंजेंट और नॉर्मल एक दूसरे के क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं। तो ये टेंजेंट है तो नॉर्मल क्या होगा, ये जो दिख रहा है आपको ये क्या हो जाएगा, इसका नॉर्मल हो जाएगा। इन दोनों में कितना एंगल रहेगा, 90 डिग्री का एंगल रहेगा। क्लियर है भाई। अब यहां पे अगर बात करें तो देखो दूसरा आप ये भी कह सकते हैं हम यहाँ पे, और ये जो नॉर्मल रहेगा वो सेंटर से पास होगा। क्यों होगा, क्योंकि हमें पता है कि जो रेडियस है वो टेंजेंट पे, जो रेडियस है वो टेंजेंट पे कितने डिग्री का एंगल बनाती है, 90 डिग्री का, ठीक है, through the point of contact. और ये रेडियस ऐसा नहीं है कि आप यहां से मिला दें और फिर बोले ये 90 डिग्री का एंगल यहां बनाएगी, यहां बनाएगी, यहां बनाएगी, कहीं भी नहीं। ये कहां से जानी चाहिए, through the point of contact से जानी चाहिए, तब ये टेंजेंट के साथ कैसा एंगल बनाएगी, 90 डिग्री का। क्लियर है। अब ये पॉइंट जो है, ये टेंजेंट ने इसको यहां कट किया, तो ये हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा कि इसने यहां पे कहां कट किया। क्लियर है। अब बात करें इस ट्रायंगल की, तो ये कौन सी बनी, देखो नेगेटिव एक्स एक्सिस ये हो गया भाई, हो गया, और टेंजेंट ये हो गया अपना टेंजेंट, और नॉर्मल नॉर्मल ये हो गया जो ये यहां से यहां खींचा है, ठीक है, ये हो गया नॉर्मल। तो इनसे ये वाली ट्रायंगल फॉर्म हुई ना, ये ट्रायंगल फॉर्म हो गई। ये एरिया इस ट्रायंगल का आपने फाइंड आउट करना है। इस ट्रायंगल का एरिया फाइंड आउट करेंगे तो हमें ये इस पॉइंट का पता होना चाहिए, और ये पॉइंट इस पॉइंट को भी हम इससे मिला लेंगे, है ना। ये कितना है इधर एक्स का माइनस वन है, ठीक है। तो हम बात करेंगे पहले इस पॉइंट से माइनस वन तक की, उसके लिए क्या लगेगा अपना टेंजेंट लगेगा, यहाँ देखो टेंजेंट लगेगा यहां तक, और माइनस वन से फिर कहां जाएंगे जीरो, इसके लिए क्या लगेगी, नॉर्मल लगेगा, है ना। तो इनकी इक्वेशन भी पता होनी चाहिए अपने को। तो टेंजेंट और नॉर्मल की इक्वेशन की अगर हम बात कर लें तो देखें, एक तो मेथड ये है, एक तो बात ये समझे आप कि अगर आपके पास इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, स्लोप निकालना पड़ेगा, है ना। हम इक्वेशन कैसे लिखते हैं किसी लाइन की, अगर अपने पास एक पासिंग पॉइंट हो, कितना हो, एक पासिंग पॉइंट हो, ठीक है, मान लो x one comma y one passing point है और एक स्लोप हो, स्लोप हो, तो हम कैसे इक्वेशन लिखते हैं, y minus y one is equal to m x minus x one से लाइन की इक्वेशन लिखते हैं। इसी प्रकार हम इस टेंजेंट की और नॉर्मल की इक्वेशन लिखने वाले हैं, ठीक है। अब बात देखें, आप ये भी आप पढ़ के आए हैं प्लस वन में कि अगर slope of tangent, slope of tangent की वैल्यू मान लो m है, ठीक है, तो स्लोप ऑफ नॉर्मल जो है, स्लोप ऑफ नॉर्मल वो क्या होगा, नेगेटिव रेसिप्रोकल होगा इसका, मतलब माइनस लगा के इसको उल्टा कर देंगे, कर दिया उल्टा, ठीक है, जो न्यूमरेटर में था वो कहाँ गया, डिनोमिनेटर में, ठीक है। तो स्लोप ऑफ नॉर्मल, तो कहने का मतलब सबसे पहले हम क्या कर लें, हम इक्वेशन निकाल ले, स्लोप निकाल लेते हैं टेंजेंट का, ठीक है। तो उसका नेगेटिव रेसिप्रोकल कर देंगे तो नॉर्मल का आ जाएगा। और देखें अब टेंजेंट का स्लोप निकालने के इस, इनके स्लोप चाहे आप इसका पहले निकाल लें चाहे इसका निकाल लें, अगर इसका निकाल लेंगे तो इसका नेगेटिव रेसिप्रोकल कर देंगे तो टेंजेंट का आ जाएगा। तो इसके दो मेथड हैं भैया, आप कैसे भी कर सकते हैं। कैसे, देखो एक तो स्लोप आप निकालते हैं एम की वैल्यू, अगर अपने पास दो पॉइंट हो, यानी कि ये एक्स वन वाई वन और ये मान लो एक्स टू वाई टू है, तो पॉइंट है इनके स्लोप निकालने तो कैसे निकालते हैं, y two minus y one upon x two minus x one से निकालते हैं हम स्लोप, क्लियर है। तो यहां पे ये दो पॉइंट दिख रहे हैं आपको, देखो ये, ये दोनों पॉइंट जीरो जीरो और minus one two root two, या तो आप इससे स्लोप निकाल लें, ठीक है, इसका स्लोप निकाल के और उसका नेगेटिव रेसिप्रोकल कर दें तो ये स्लोप आ जाएगा टेंजेंट का, है ना। या फिर हम देखें एट्थ चैप्टर, हम इसके बाद तुरंत बाद हम एट्थ चैप्टर स्टार्ट करेंगे, काफी डिमांड है उस चैप्टर की। हमने नाइन्थ चैप्टर सेवंथ के बाद इसलिए स्टार्ट कर दिया था क्योंकि सेवंथ में हमने डिफरेंशिएशन पढ़ा, उसके जस्ट बाद integration पढ़ाया, क्योंकि एक दूसरे के अपोजिट हैं, इसलिए मैंने वो करवा दिया था। अब इसकी एप्लीकेशन एंड हो गई है तो अब हम एप्लीकेशन पढ़ेंगे, इस क्वेश्चन के बाद ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा, हम एप्लीकेशन पढ़ेंगे डेरिवेटिव की। काफी इंपॉर्टेंट, जैसे ये चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट है टेंथ चैप्टर Application Integral की, ऐसे ही वो भी इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी और कंपटीशन के हिसाब से भी। अब यहाँ पे बात करें तो <clears throat> देखें वहां आपने आप कैसे निकालते हैं, एक दूसरा मेथड क्या है, ये जो इक्वेशन दी हुई है x square plus y square is equal to nine, इससे अगर आपको स्लोप निकालना है, स्लोप ऑफ टेंजेंट, तो आप क्या करें, इसको डिफरेंशिएट कर दे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो क्या हो जाएगा टू एक्स। देखिए क्या कर रहे हैं आप, differentiate with respect to x, ठीक है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे टू एक्स प्लस वाई का करेंगे तो टू वाई, फिर वाई, ये तो वाई स्क्वायर का, स्क्वायर का क्या है टू वाई, फिर वाई का d y by d x, और नाइन का क्या हो जाएगा जीरो। तो यहां से d y by d x की अगर हम बात कर लें तो टू वाई डी, यहां से क्या हो गया माइनस का टू एक्स हो गया, टू से टू कट गया, तो यानी कि d y by d x कितना आ गया आपका माइनस एक्स बाई वाई आ गया। अब अपने को स्लोप ऑफ टेंजेंट चाहिए किस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे चाहिए ना, ये क्या आ गया आपका स्लोप ऑफ टेंजेंट आ गया। लेकिन हमें किस पॉइंट की बात करनी है, एट पॉइंट इस पे, तो d y by d x, d y by d x at point minus one comma two root two, तो x की जगह ये माइनस तो ऑलरेडी है, x की जगह क्या रखेंगे माइनस वन और y की जगह टू रूट टू, तो ये कितना आ गया आपका प्लस का one by two root two आ गया भाई। ये क्या आ गया स्लोप ऑफ टेंजेंट, आप लिख देंगे देयरफॉर स्लोप ऑफ टेंजेंट जो है वो क्या आ गया one by two root two, clear है। अब बात करें स्लोप ऑफ नॉर्मल की, स्लोप ऑफ नॉर्मल की, तो स्लोप ऑफ नॉर्मल क्या होता है, नेगेटिव रेसिप्रोकल ऑफ, आप टेंजेंट बोल सकते हैं, स्लोप ऑफ टेंजेंट, ठीक है भाई। चाहे आप ये बोलें कि स्लोप ऑफ नॉर्मल क्या होता है, negative reciprocal of slope of normal, ठीक है। और स्लोप ऑफ नॉर्मल बोल रहे हैं तो आप ये भी बोल सकते हैं कि नेगेटिव रेसिप्रोकल किसका, टेंजेंट का, ठीक है, स्लोप ऑफ टेंजेंट का। तो यहाँ पे नॉर्मल का स्लोप आ जाएगा कब, जब टेंजेंट का स्लोप को नेगेटिव रेसिप्रोकल कर देंगे तो ये है, तो ये क्या आएगा, माइनस टू रूट टू आ जाएगा, आ गया नॉर्मल का स्लोप, क्लियर है। अब हमने इनकी इक्वेशन लिखनी है, देखो इनको नाम ले लेते हैं हम। मान लो ये पॉइंट अपना ए है, ठीक है, ये ओ हो गया, ये मान लेते हैं बी मान लिया मैंने पॉइंट, ठीक है, ये ओ है भाई। अब यहां पे बात करें देखो स्लोप निकालने की, तो एक अदर मेथड भी मैं आपको बता दूं। एक तो ये बता बताया हमने आपको, दूसरा हमने आपको ये भी बताया है स्लोप निकालने का। तो यहां से बात करें तो देखो आप अपने पास दो पॉइंट गिवन है, minus one comma two root two, और एक पॉइंट दूसरा क्या है, जीरो जीरो, ठीक है। अब इसका स्लोप निकालना हमने बताया, आप इसमें से किसी को भी एक्स वन वाई वन और किसी को भी एक्स टू वाई टू का नाम रख सकते हैं। भाई दो दो पॉइंट है ना आपके पास इस लाइन के, तो आप स्लोप निकाल सकते हैं इस मेथड से भी। कैसे देखो, अब यहाँ पे स्लोप की बात करें एम की, तो y two minus y one, मान लो ये एक्स वन वाई वन का काम कर रहा है और ये एक्स टू वाई टू का कर रहा है, ये आपकी मर्जी, आप चाहे इसको एक्स वन वाई वन बनाए, चाहे इसको एक्स वन वाई वन बनाए, ठीक है। तो क्या होगा, y two minus y one, तो two root two, two root two minus zero upon minus one minus zero, तो यहां से माइनस का टू रूट टू आया भाई, एम आ गया माइनस का टू रूट टू। ये कौन सा एम आया है, ये वाला कौन सा है, ये ओ ए का, ये किसका स्लोप है, ओ ए लाइन का है ये ओ ए। और ओ ए क्या है, टेंजेंट है, सॉरी नॉर्मल है ओ ए। अब देखो नॉर्मल का यही आया कि नहीं, देखो minus two root two minus two root two आया कि नहीं। तो आप इस मेथड से भी निकाल सकते हैं, जरूरी नहीं कि आप ये मेथड अपनाएं, ठीक है, आप ये भी अपना सकते हैं। अगर आपने ये अपनाया है तो ऐसे करके पहले आप इसका स्लोप निकालें, उसके बाद उसका नेगेटिव रेसिप्रोकल कर देंगे तो स्लोप ऑफ टेंजेंट आ जाएगा। देखो स्लोप ऑफ टेंजेंट, ये तो किसका आ गया, स्लोप ऑफ नॉर्मल का, आप लिख देंगे स्लोप ऑफ नॉर्मल, नॉर्मल, ठीक है, और ये स्लोप ऑफ टेंजेंट क्या आ जाएगा, इसका नेगेटिव रेसिप्रोकल, तो माइनस हम लगाएंगे और इसका नेगेटिव रेसिप्रोकल करेंगे तो माइनस लगा के, और इसको क्या करना है हमने, देखो माइनस तो मैंने लगा दिया है ना, नेगेटिव और रेसिप्रोकल यानी कि इसको नीचे माइनस टू रूट टू, तो ये माइनस माइनस क्या हो गया, plus one by two root two आया। देखो यही तो आया था one by two root two slope of tangent. तो आप ऐसे भी इनके स्लोप ऑफ नॉर्मल और टेंजेंट फाइंड आउट कर सकते हैं। दो मेथड मैंने आपको बताए, ठीक है। वीडियो भले ही लंबी हो जाए लेकिन आपको अच्छे से कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है भाई। आप इन दोनों मेथड में से कोई भी मेथड अपना लेंगे। ये बात थी स्लोप निकालने की। अब हम बात करते हैं देखो इक्वेशन फाइंड आउट करने की। तो इक्वेशन अगर आप बात करें इक्वेशन ऑफ किसकी, ए बी की बात कर लेते हैं, ठीक है।
ए बी की बात कर ले, अब अपने पास भाई पासिंग पॉइंट आ गया और स्लोप आ गया, तो इक्वेशन क्या होती है, y minus y one is equal to m x minus x one होती है। तो y minus y one, y one की वैल्यू क्या है, एक्स वन वाई वन तो यही है, तो वाई वन हो गया टू रूट टू, ठीक है, is equal to m, A B के लिए एम, ए बी यानी क्या है, टेंजेंट है ना, तो ये है m one by two root two x minus x one की वैल्यू माइनस वन है, तो यहां से ये क्या हो गया, y minus two root two is equal to, ये इसको इधर ले आए तो ये मल्टीप्लाई में हो जाएगा टू रूट टू, इसके कहां हो जाएगा ये मल्टीप्लाई में हो गया, is equal to x plus one, इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो क्या हो जाएगा two root two y minus ये कितना हो जाएगा दो दूनी चार दूनी आठ is equal to x plus one, तो यहां से वैल्यू क्या आ जाएगी two root two y is equal to x plus nine हो जाएगा भाई। क्लियर है। अब यहां पे बात करें देखो तो y क्या आ जाएगा अपना one by two root two into x plus nine हो गया, ये आ गया इक्वेशन आ गई इसकी ए बी की। क्लियर है। अब यहां पे बात करें हम दूसरी ये निकालने की O A, equation of O A, equation of O A की अगर हम बात कर लें तो ओ ए क्या हो जाएगा y माइनस वाई वन। अब वाई वन तो वही है भाई, उसमें टू रूट टू पॉइंट तो यही है ना अपना, देखो ये जो नॉर्मल है वो भी तो पास हो रहा है इस पॉइंट से, और स्लोप हमने निकाल ही चुके इसके, ये रहा ये रहा, तो ये two root two is equal to m, m कहाँ है अपना ये रहा, तो minus two root two x minus x one, x one की वैल्यू है माइनस वन, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा y minus two root two is equal to minus two root two x plus one आ गया, अंदर मल्टीप्लाई कर दे तो minus two root two x minus two root two हो गया भाई, और इधर क्या है y minus two root two, minus two root two से माइनस टू रूट टू खत्म हो गया, तो यहां से y क्या आ गया अपना, देखिए मैं यहां लिख देता हूं अब इसको, y आ गया अपना minus two root two x आ गया। क्लियर है भाई। अब हमने इसका एरिया फाइंड आउट करना है, तो सबसे पहले यहां पे देखें तो हमें ये पॉइंट चाहिए ना, बी वाला पॉइंट, भाई कहां से स्टार्ट करेंगे। देखें अब इसमें स्ट्रिप्स जो बनेंगी, जो स्ट्रिप्स बनेंगी हम शुरू से आपको बता रहे हैं y इंटू डी एक्स होगा। अब y तो ले लेंगे, लेकिन ये कहां से कहां इसको इंटीग्रेट करेंगे, पहले यहां से लेके माइनस वन तक इंटीग्रेट करेंगे, उसके लिए ए भी लगेगा, फिर माइनस वन से जीरो पे करेंगे। लेकिन ये पॉइंट क्या है ये तो निकालना पड़ेगा। तो हमें ये पता है, अब जब हमें ए बी की इक्वेशन पता चल गई, ए बी की इक्वेशन कौन सी है ये है, तो ये जो लाइन है ये टेंजेंट वाली, ये कहां कट कर, किसको कट कर रही है, एक्स एक्सिस को, और एक्स एक्सिस पे वाई क्या होता है जीरो होता है। तो आप लिखेंगे since Since at x axis, at x axis, x axis y is equal to zero, तो इक्वेशन इसको नाम रख लेता हूं, मान लो ये फर्स्ट है और ये सेकंड है, इक्वेशन फर्स्ट इंप्लाइज, तो यहां जीरो रखेंगे तो zero is equal to one by two root two x plus nine, तो ये इधर आके जीरो हो जाएगा, और x plus nine is equal to zero, तो x is equal to कितना आ गया माइनस नाइन। तो ये जो पॉइंट है ये, ये कितना आ गया आपका माइनस नाइन कोमा जीरो, ठीक है भाई। तो भाई एट एक्स एक्सिस पे y तो क्या होगा, जीरो होगा ना, तो हमें पता चल गया माइनस नाइन से माइनस वन तक जाएंगे, फिर वन से जीरो तक। तो देयरफॉर, देयरफॉर रिक्वायर्ड एरिया किसकी बात करेंगे अब हम, रिक्वायर्ड एरिया की। तो रिक्वायर्ड एरिया की बात करेंगे तो माइनस नाइन से और कहां गए माइनस वन पे। इसके लिए जो स्ट्रिप बनाएंगे क्या लिखेंगे, y of A B, y of A B into D x, plus करेंगे इसमें एरिया, कौन सा एरिया, माइनस वन से जीरो पे जाएंगे, माइनस वन से जीरो, और y किसका, y of ओ ए का, y of O A into D x. Clear भाई। अब वैल्यू रख दे भाई साहब, माइनस नाइन से minus one, y of A B, A B कहाँ है भाई, ये रहा देखो, तो one by two root two बाहर है, इसको मैं बाहर लिख लेता हूं, कॉन्स्टेंट बाहर हो जाएगा, एक्स प्लस नाइन, कॉन्स्टेंट पे लिमिट का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, प्लस। अब आगे देखें तो माइनस वन से जीरो और y of O A, O A की बात देखें भाई, ओ ए कहाँ है इसमें, ये तो ओ ए की ये आई ना, तो माइनस, इसको मैं थोड़ा सा देखो बाहर ही लिख लेता हूं ओ ए को, माइनस टू रूट टू को बाहर लिख दूं तो ये प्लस माइनस हो जाएगा, टू रूट टू और माइनस वन से जीरो, और ये कितना है एक्स डी एक्स। क्लियर। इसको कर दे आप इंटीग्रेट और इसमें वैल्यू रख देंगे, तो यहां बाहर चल रहा है one by two root two, और यहाँ क्या है भाई, इसका integration x square by two हो जाएगा, प्लस नाइन का नाइन एक्स हो जाएगा, और इस पे लिमिट माइनस नाइन से minus one, minus two root two. अब इसको करेंगे तो एक्स स्क्वायर बाई टू आएगा और ये लिमिट माइनस वन से जीरो। ठीक है, अब आप इसमें लिमिट रख देंगे। देखें अब आप इसमें लिमिट रखेंगे हम, आप यहां तक पहले नोट कर लेंगे, उसके बाद हम आगे करवाते हैं, स्पेस कम है, आप पहले यहां तक नोट कर ले फ्रेंड्स। अब इससे आगे देखेंगे भैया, आपने वीडियो को रोक के नोट कर लिया होगा। इससे आगे देखिए, अब इसको is equal to required area चल रहा है अपना, क्या चल रहा है, रिक्वायर्ड एरिया। तो one by two root two, अब यहां बात करें हम माइनस वन रखने की, तो यहां से क्या आ जाएगा, वन बाई टू आएगा, ठीक है, प्लस का, और माइनस वन यहां रखेंगे तो माइनस नाइन आ जाएगा। अपर लिमिट हो गई माइनस, अपर लिमिट हो गई माइनस, लोअर लिमिट रखें तो ब्रैकेट लगा लेते हैं। अब माइनस नाइन रखेंगे ना अब, तो यहाँ कितना आएगा, plus eighty one by two आएगा यहाँ से, और यहाँ कितना आ जाएगा, माइनस का 81 आएगा, ठीक है। इसको कर दे बंद और ये बंद। आगे देखिए माइनस टू रूट टू और यहाँ क्या है, जीरो रखेंगे तो ये जीरो आएगा, माइनस अपर लिमिट हो गई, minus lower limit, minus one रखेंगे, माइनस वन का स्क्वायर प्लस का वन, तो वन बाई टू यहां से आ जाएगा, ठीक है। अब करो इसको सोल्व, तो one by two root two बाहर चल रहा है, यहाँ कितना one by two minus nine minus eighty one by two और minus minus plus eighty one minus two root two, और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस हो गया प्लस और टू से टू कट जाएगा, रूट टू ही बचेगा, यहाँ कितना बचेगा रूट टू। अब इसको देखते हैं हम, one by two root two, ये कितना भाई, यहाँ पे देखें आप टू एलसीएम ले लें इसका, ठीक है, यहीं पे ले लेता हूं मैं टू एलसीएम, ठीक है। तो यहाँ कितना हो जाएगा, ये एक आ जाएगा, यहाँ से एटीन आ जाएगा, माइनस एट्टी वन प्लस ये कितना आएगा, ये वन सिक्सटी टू आ जाएगा, माइनस रूट टू इधर पीछे चल रहा है, क्लियर है। अब आगे देखो one by two root two, calculation ही करनी है, ये वन, ये कितना बनेगा 99 और ये 163 प्लस का बनेगा ना, और माइनस का ये तो कितना बचेगा, ये चार और यहाँ से पंद्रह, छः यहाँ से 64 को टू से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा 32, ठीक है, और माइनस रूट टू पीछे चल रहा है इसके, क्लियर है भाई। अब यहां से दो से ये कितना हो गया 16, 16 by root two minus root two, ये रूट रूट टू से मल्टीप्लाई और रूट टू से डिवाइड कर दें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। लेकिन नीचे क्या बन जाएगा, पूरा टू टू बन जाएगा, और दो से पूरा टू बन गया, और दो से सिक्सटीन काटेंगे तो कितना आ जाएगा एट। ये अपना क्या चल रहा है भाई, यहाँ पे देखें तो इसको देखें आप, प्लस नहीं किया हमने, ये मिस्टेक कर दी है यहाँ पे, माइनस माइनस प्लस और करें भाई, ये मिस्टेक ना करें आप, ये माइनस माइनस प्लस जरूर कर लें, ठीक है। तो यहाँ कितना हो जाएगा एट रू एट रूट टू यहाँ से और रूट टू यहाँ से, कितना हो गया नाइन रूट टू। और बात एरिया की हो रही थी तो क्या लिखेंगे, स्क्वायर यूनिट में, क्लियर है। ये था आपका लास्ट क्वेश्चन, ये चैप्टर फिनिश होता है। देखिए फ्रेंड्स, अब चैप्टर एट स्टार्ट करेंगे हम, काफी डिमांड है उस चैप्टर की, बार बार कमेंट आ रहे हैं स्टूडेंट्स के, आप इसको नोट डाउन कर लेंगे और स्टार्टिंग से चैप्टर को देखें आप। अगर आपको वीडियो समझ आ रही है तो प्लीज़ आप हमारी मेहनत को देख के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमें सपोर्ट करें। Thanks for watching my videos.